हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि आपको स्टार्टिंग के दो वीडियोस देखने के बाद में कोई भी सब्सक्रिप्शन चार्ज देना हो। हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन मिलती है आपको Magnet Brains चैनल पे, चाहे आपको आई I T, J E, NEET, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करनी हो, उसके लिए भी सारी चीज़ें शुरू हो चुकी हैं Magnet Brains चैनल पर। तो देखिए, जैसा कि कक्षा ग्यारहवीं sanskrit vyakaran में हम कोर और इलेक्टिव दोनों प्रकार के बच्चों के लिए जितने भी आपके सिलेबस में शब्द रूप दिए हुए हैं उनको हम लेकर आए हैं, क्योंकि भाई चाहे कोर वाले बच्चे हो या इलेक्टिव वाले, सबके लिए शब्द रूप तो कैसा है कि संस्कृत जैसे पेड़ है तो शब्द रूप उसकी जड़ें हैं, है ना, वो हमें आना ज़रूरी होता है, क्योंकि भाई उन्हें जब हम जान लेते हैं उन शब्दों के रूप जो इक्कीस है वो ही कहीं ना कहीं आपको पूरी संस्कृत में मिल जाएंगे, चाहे आकारांत हो, अकारांत हो, इकारांत हो, उकारांत हो। तो इसी क्रम में हमने अकारांत शब्द रूपों को बताया आपको। अब चलते हैं अजन्त शब्द रूप में आकारांत, यानी बड़े आ की मात्रा से अंत होने वाले जितने भी शब्द होते हैं वो हमारे क्या कहलाते हैं, आकारांत शब्द कहलाते हैं, और वो स्त्रीलिंग में ही बनते हैं। स्त्रीलिंग में ही बनते हैं तो भाई हम देख लेते हैं, चाहे हम कहें रमा, चाहे कहें बालिका, चाहे कहें लता, जो भी राधा, माला, सीता, गीता, रा, शिक्षा, विद्या, आ बड़े आ की मात्रा से अंत होने वाले सारे शब्द हमारे आकारांत शब्द कहलाएंगे, ठीक है ना। आकारांत का अर्थ क्या हुआ, आकार यानी आ से अंत होने वाले हमारे शब्दों को हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है ना। तो भाई इसी क्रम में अभी स्त्रीलिंग शब्द हमने एक रमा ले लिया है, रमा ना लेते हम लता ले लेते, लता ना लेते तो बालिका ले लेते, किसी एक का पढ़ लीजिए, एक पढ़ लिए सौ याद हो गए, ठीक है ना। अर्थ क्या बनाते हैं, जैसा कि हमने अकारांत शब्द रूपों को समझाया वही हम यहाँ पे आपको बताएंगे। एक जो अजन्त शब्द लिखा हुआ है इसको भी हम आपको बता देते हैं कि अजंत का अर्थ क्या होता है। अजन्त शब्द मिलकर बना है अच और अंत से, अच और अंत से मिलकर बना हुआ है। च हमारा किस में बदल गया, जशत्व संधि से जा में बदल गया, तो ये हो गया अज, और आ ने इसको आके पूरा कर दिया तो ये हो गया अज पूरा, और ये हो गया अजंत का अर्थ क्या हुआ, अच से अंत। अच क्या होते हैं, स्वर। स्वर कौन से, माहेश्वर सूत्रों से, माहेश्वर सूत्रों से निकले हुए स्वर अच के, अच प्रत्याहार के अंतर्गत आते हैं। अब कहेंगे प्रत्याहार क्या, तो कहेंगे पहले जो प्रथम चार सूत्र हैं माहेश्वर सूत्र में वो कौन से हैं, अ, ई, उ, ण।
अ ई णु ऊण री री क, ठीक है, ए ओ इंग और ऐ औ च। तो आ से शुरू हुआ, चा पे खत्म हुआ, और ये अंतिम अंत वाले जो हलंत वाले हमारे वर्ण हैं उनकी हलंत्यम से संज्ञा कर दी जाए, मतलब उनका अगर लोप कर दिया जाए तो ये जो हमारे बाकी के वर्ण बचते हैं वो सभी स्वर वर्ण होते हैं। इसीलिए अच कह दिया गया कि अ से लेके चा तक सारे वर्ण जो हैं इन प्रत्याहारों में आने वाले वर्ण सारे स्वर वर्ण होते हैं। तो कह दिया अच से अंत होने वाले, या तो अर्थ क्या निकला? अजंत। अजंत का अर्थ हुआ कि ऐसे शब्द जो कि स्वरों से अंत होते हैं उनको अजंत शब्द कहा जाता है। अजंत में अब क्योंकि अ से हमने पढ़ लिए हैं, लेकिन अ अकारांत शब्द हमने पढ़ लिए हैं, तो अब इसी का दीर्घ किया वो हुआ आ, इसी का दीर्घ वर्ण क्या बना? आ। आ से अंत होने वाले शब्द स्त्रीलिंग शब्द बनते हैं, इनको आकारांत शब्द कहेंगे हम। ठीक है, तो इतना समझ में आ गया। तो आकारांत शब्द भाई हम कैसे याद करें? कहेंगे राम के हमने याद किए हैं, हमने राम के याद किए, लेकिन रमा के तो अलग दिख रहे हैं। हाँ, कुछ कुछ चीजें अलग दिखेंगी, लेकिन बहुत कुछ आपको समान भी मिलेगा। ठीक है, चलिए तो हम पढ़ना शुरू करते हैं। रमा रमाम रमया। ठीक है, ये जो भी हमारे स्त्रीलिंग शब्द बनेंगे अभी इनको जरूर याद कर लीजिए, क्योंकि इनसे जुड़ करके आगे वाले shabd roop आपको जल्दी ही याद होंगे। अकारांत और आकारांत ये दो शब्द रूपों को अच्छे से जिसने याद कर लिया तो उनके लिए आगे वाले जो इकारांत हुए, उकारांत हुए, कोई भी जो भी शब्द रूप आगे बनने वाले हैं वो सरल हो जाएंगे। ठीक है, तो <coughs> जो आकारांत शब्द होते हैं प्रथमा विभक्ति एक वचन में उसका कोई परिवर्तन नहीं होता, जैसा का तैसा लिख देते हैं। लता लता, राधा राधा, माला माला, सीता सीता, गीता गीता, उसका कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो यहाँ हो गया रमा। द्वितीय विभक्ति में माँ हलंत लग जाता है तो कहेंगे रमा रमाम। यहाँ पर आए तो रमया, यहाँ पे या का आगमन होना है। अब याद रखिए, ऐसे याद रखिए कि आकारांत शब्द जब बनाते हैं तृतीया से लेके सप्तमी तक सब में या लगना है। तो एक में तो केवल या लगना है, एक में लगना है यही, फिर उस या को क्या कर दीजिए, बड़ा करके उसमें विसर्ग लगा दीजिए। तृतीया विभक्ति लगाते समय रमा का क्या करेंगे हम, रमा का जो आ है उसको गायब करके या लगा देंगे, तो ये हो जाएगा रमया, लता होगा लतया, बालिका हो गया बालिकया। ठीक है, तो ये हो गया। चतुर्थी में यही लगा दीजिए। पंचमी षष्ठी एक जैसे बनने हैं और सप्तमी में लगा देंगे याम। ठीक है, तो क्या हो गया, रमा रमाम रमया, रमायै रमायाह रमायाह रमायाम। ठीक है, याह याह याम।
ऐसे भी हम कर सकते हैं, आ आम या, आ आम या, यई याह याह यम, इस प्रकार से भी याद कर सकते हैं आप। तो अंतिम वर्णों को याद कर लिया, हमें आगे का पता चल जाएगा। यहाँ पता होना चाहिए कि ये तृतीया में जब या लगाया जाता है, मतलब या तो तीन जगह लग रहा है, तृतीया में भी लग रहा है, पंचमी में भी लग रहा है, षष्ठी में भी लग रहा है। पंचमी और षष्ठी में रमा में सिर्फ या लग के विसर्ग के साथ वाला या लगेगा, लेकिन तृतीया का जो या होगा उसमें ना तो विसर्ग होगा और वो आगे वाली मात्रा को भी हटा देगा। ठीक है, तो ये जैसे रमया, लतया, सीतया, विद्यया, ठीक है, यानी जो भी भाई बढ़िया की मात्रा होगी वो हट जाएगी, शिक्षया, ठीक है, या इस प्रकार से लीजिए। ये हो गए हमारे एक वचन के रूप। द्विवचन में रमे रमे एक ही मात्रा, ए ए भ्याम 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 यो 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 लगाते समय यहाँ पर भी अ की मात्रा का लोप हो गया। तो रमे रमे रमाभ्याम रमाभ्याम रमाभ्याम, ठीक है, भ्याम भ्याम। लेकिन यहाँ यो यो लगाया, यो यो तो हमने किसमें भी लगाया था, राम में भी लगाया था, लेकिन राम में कोई परिवर्तन नहीं किया था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आ की मात्रा का क्या कर दिया गया, हटा दी गई उसको, तो यहाँ हो गया योह योह, लेकिन रमयोह। जैसे यहाँ तृतीया में भी बड़े आ की मात्रा हटाई गई है और यहाँ पर भी षष्ठी और सप्तमी के द्विवचन में भी हटाई गई है, ठीक है। अब इसके बाद आता है हमारा यहाँ पर आए बहुवचन में आए तो क्या करें, बोले कुछ नहीं करें, सिर्फ विसर्ग विसर्ग लगा दीजिए। बालिकाह बालिकाह रमाह रमाह, फिर भी ही भ्यः भ्यहणाम सु, ऐसे याद कर लीजिए। क्या करना है, भी ही भ्यः भ्यहणाम सु, नाम नाम लगा देते हैं हम। किस प्रकार से नाम और नाम हमने अपने णत्व विधान से सिखाया है कि र अगर है शब्द में तो क्या हो जाएगा, अणा हो जाएगा, र नहीं है तो ना हो जाएगा। ये हमने सिखाया णत्व विधान में आपको, क्योंकि रमा में र है इसीलिए यहाँ पर रमा नाम लगाया गया। बालिका होता तो बालिका नाम होता, लता नाम होता, क्योंकि लता में र री या श नहीं है, ठीक है ना। तो यह णत्व विधान इसीलिए हमने संधि में पहले पढ़ा है। तो कैसे हम याद करेंगे, रमाह रमाह रमा भी, ऐसे याद कर लीजिए, भी ही भ्यः भ्यः नाम सु, भी भी भ्यः भी ही भ्यः भ्यः नाम सु, और ये आपके इस प्रकार से आकारांत शब्द रूप हो जाते हैं। अर्थ क्या निकलते हैं, ये तो चलिए याद रखने वाली बात हो गई कि हमें याद रह कैसे रखें। याद रख लिया तो अब इनके अर्थ क्या निकलते हैं तो वो भी समझ लीजिए। हर एक विभक्ति कारक से जुड़ी हुई होती है और कारक क्या करते हैं, कारकों के कुछ चिन्ह होते हैं। कारक होता क्या है, क्या होते हैं कारक, ऐसे शब्द जिनका सीधा क्रिया से संबंध हो, क्रिया को करने वाला कर्ता, यानी क्रिया नहीं हो सकती है जब तक कि काम करने वाला कोई ना हो। तो वो कौन हो गया? कर्ता। और कर्ता में लगाते हैं प्रथमा विभक्ति। लेकिन कर्ता का चिन्ह क्या होता है? कि चिन्ह होता है नहीं, ने दिखी स्पष्ट भी होता है और नहीं भी होता है, यानी विजिबल होगा। कहीं कहीं पे आपको ने दिखेगा भी कि लता ने फल तोड़ा, तो कहीं पे तो लता के संग में ने लगा है। रमा ने रमा ने पुस्तक पढ़ी, तो रमा के साथ में ने लगा हुआ है, तो तो पहचान हो गई कि ने लगा है अर्थात करता है। लेकिन कभी कहा कि लता बाजार गई, तो बाजार गई तो क्रिया से पूछ लो भाई किसने किया है तुम्हें, कौन गया, तो कहेंगे रमा। तो जो जो काम को कर रहा है वो कर्ता कहलाएगा, और कर्ता जो होता है वो प्रथमा विभक्ति में कर्तरी प्रथमा सूत्र से लगाते हैं। ठीक है, चिन्ह होता है ने, तो इसका अर्थ निकल रहा है रमा ने या रमा कोई काम कर रही है, या फिर रमा का नाम भी बताया जाएगा तब भी प्रथमा विभक्ति का प्रयोग किया जाएगा। अर्थात कभी आपको अगर हिंदी से संस्कृत बनानी हो या संस्कृत से हिंदी बनानी हो तो प्रथमा विभक्ति आपको नाम बनाने के लिए प्रयोग में आएगी। आप उसका किसी का नाम बता सकते हो तब प्रथमा विभक्ति का ही प्रयोग करेंगे। ले, समझ लीजिए कि अगर लड़कियां, लड़की एक है तो आप कहेंगे बालिका, लड़कियां दो हैं तो कहेंगे बालिके, और लड़कियां बहुत सारी हैं तो आप कहेंगे बालिका। ठीक है, अब कोई जैसे स्त्री है, एक रमा है तो कह दिया रमा। ठीक है, अब रमा काम कर रही होगी तब भी रमा हम कहेंगे, या फिर रमा का नाम बता रहेंगे एषा रमा, ये रमा है तो हम कहेंगे एषा रमा। ठीक है, नाम बताने के लिए भी प्रथमा विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। अब चलते हैं दूसरे नंबर के कारक पे के का की क्रिया के द्वारा काम करने वाला जो होता है वो जो सबसे ज्यादा जिसको पसंद करता है वो कर्म होता है। जैसे कि कहा जाए कि मैं विद्यालय जाता हूँ, जाने के द्वारा कहाँ जाना चाह रहे हो, विद्यालय, विद्यालय कर्म हो गया। मैं खाना खा रहा हूँ, अब भाई खाने के द्वारा क्या खा रहे हो, मैं खाना खा रहा हूँ, मैं चावल खा रहा हूँ, मैं खीर खा रहा हूँ, मैं पराठे खा रहा हूँ, मैं कुछ भी जो भी खा रहा हूँ वो क्या हो गया, मेरा कर्म हो गया। ठीक है, तो कर्मणि द्वितीया, मैं पढ़ रहा हूँ, क्या पढ़ रहे हो, मैं पढ़ रहा हूँ, मैं पढ़ रहा हूँ, ये तो मैं हो गया और क्रिया हो गई, कर्ता हो गया, क्रिया हो गई, लेकिन क्या पढ़ रहे हो, कहा हम संस्कृत पढ़ रहे हैं, तो संस्कृत आपकी कर्म हो गई। मैं किताब पढ़ रहा हूँ, किताब आपकी कर्म हो गई। रामायण पढ़ रहा हूँ, कर्म हो गई। गीता पढ़ रहा हूँ, कर्म हो गई। समाचार पत्र पढ़ रहा हूँ, कर्म हो गए। तो कर्मणि द्वितीया। अब कहेंगे कि रमा कैसे कर्म बन सकती है, ये तो चीजें अलग हो गई, हमारा हमने काना पानी इनका नाम बता दिया, कोई नाम कैसे कर्म हो सकता है, क्यों? हमने कहा कि मैंने देखा, किसको, रमा को देखा, तो रमा में को लग गया, किसमें, यहाँ पे को।
कर्म का चिन्ह क्या होता है? को। कहा रमा को देखा, लड़की को देखा, लड़कियों को देखा, दो लड़कियों को जाते हुए देखा। मैंने दो लड़कियों को जाते हुए देखा तो दो लड़कियां को के संग में है तो वो कर्म हो गई। ठीक है, तो यहाँ पे को का चिन्ह होगा, जिसमें को का चिन्ह हमें लगाना होगा, जिसको हमें कर्म बनाना होगा, उसके लिए हम द्वितीय विभक्ति का प्रयोग करेंगे। या फिर जब हम पढ़ रहे हों संस्कृत, जब हम पढ़ रहे हों और उसमें हमें द्वितीय विभक्ति लगी हुई दिखे तो हम समझ जाएंगे कि इसमें को का अर्थ निकल रहा है, इसीलिए इसमें द्वितीय आई है। ठीक है, अर्थात कर्ता का वो सबसे अधिक प्रिय है, कर्ता के द्वारा वो उसी को करना चाह रहा है, देखने के द्वारा किसको? लड़कियों को देखना चाह रहा है, रमा को देखना चाह रहा है, सीता को देखना चाह रहा है, गीता को देखना चाह रहा है, शिक्षा ग्रहण करना चाह रहा है, विद्या ग्रहण करना चाह रहा है। ठीक है, तो ये आपका कर्म हो गया। फिर आते हैं तो समझ में आई कि रमाम रमे रमाह, अर्थ क्या निकलेगा? रमा को, दो रमाओं को और बहुत सारी रमाओं को, लड़कियों को, दो लड़कियों को, बहुत सारी लड़कियों को, कोई भी भाई शब्द हो सकता है। चटका कह दे हम चिड़िया, तो चटकाम, तो चटका क्या होता है? चिड़िया होती है, तो चटकाम अर्थ क्या हो गया? चिड़िया को, चटके दो चिड़ियों को, और चटका यानी बहुत सारी चिड़ियों को। ठीक है, अब चलते हैं हम तीसरे नंबर पर। तो तृतीया विभक्ति जो है वो किस कारक को होती है? तो कहेंगे कारक में, कारक में पहला हो गया कर्ता, दूसरा हो गया कर्म। अब कहा जिस जो सहायता करेगा वो हो जाएगा हमारा करण। अब काम को करने में जो सहायक बने वो हो गया कौन? करण। अब हमने कहा कि मैंने लड़की के द्वारा, मैंने लड़की से या मैंने लड़की के द्वारा, यानी अब यह क्या है, सहायक बन रही है लड़की। कहा मैंने लड़की के द्वारा सुना, मैंने लड़की से सुना, लड़की से सुना, मैंने लड़की से सुना कि वहां ऐसा हुआ, तो लड़की क्या हो गई, रमा क्या हो गई? मैंने रमा से सुना कि वहाँ कोई आया, या मैंने रमा से सुना कि अध्यापिका ने ये पढ़ाया था, तो रमा से या रमा के द्वारा, तो रमा कौन बन गई? सहायक बन गई। सहायक कौन होता है? साधक तमम करणम, यानी जो साधक होता है, साधन होता है। अब जैसे साधारण तौर पे कहते हैं कि मैं साइकिल से विद्यालय गया, मैं बस से विद्यालय गया, मैं कार से विद्यालय गया, मैं चलकर विद्यालय गया, मैं पैरों से जो विद्यालय गया, तो पैर, बस, साइकिल, ये सब तो एक क्या होती है, वस्तुएं होती हैं, तो हम समझते हैं ये करण है। लेकिन क्या कोई व्यक्ति भी करण हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। मैं पिता के साथ विद्यालय गया, अब आप कहेंगे यहाँ तो काकी के हैसियत तो है ही नहीं, अभी हमने कहा मैं पिता के साथ विद्यालय गया, मैं लड़की के साथ विद्यालय गया, तो अब आप कहेंगे कि आपने कहा कि लड़की के साथ, तो लड़की के बाद तो के लगा हुआ है, लेकिन साथ जो शब्द लगा है तो सहार्थी तृतीया एक हमने सूत्र आप लोगों को पढ़ाया है कि साथ के अर्थ में जिसके साथ जाया जा रहा होता है वो भी करण कारक बन जाता है, उसमें भी तृतीया विभक्ति लगा दी जाती है। तो करण क्या होता है? करण होता है सहायक, जिसका चिन्ह क्या होता है? से या की द्वारा। तो यहाँ पर जो तृतीया विभक्ति की जो आपका शब्द लिखा हुआ है रमया रमाभ्याम रमा भी, इसका अर्थ निकलेगा कि रमा से या रमा के द्वारा, दो रमाओं के द्वारा या रमा दो रमाओं से, बहुत सारी रमा से बहुत सारी रमाओं के द्वारा। तो रमा की जगह लड़कियां भी हो सकती हैं, तो कहेंगे बालिकया यानी बालिका के द्वारा, बालिकाभ्याम दो लड़कियों के द्वारा, और बालिका भी यानी बहुत सारी लड़कियों के द्वारा। ठीक है, चलिए अब इस तरह से हमने हम कहाँ पहुंच गए अपने तीसरे वाले तृतीया विभक्ति पे। चतुर्थी विभक्ति क्या होती है? बोले चतुर्थी विभक्ति लगाई जाती है संप्रदाने चतुर्थी। संप्रदाने चतुर्थी यानी संप्रदान कारक में चतुर्थी विभक्ति लगाई जाती है। संप्रदान क्या होता है भाई? जिसके लिए क्रिया कर की जा रही हो। मैंने लड़की के लिए भोजन बनाया, मैंने रमा के लिए गाना गाया, मैंने रमा के लिए खाना बनाया, मैंने रमा के लिए चावल बनाए, मैंने रमा के लिए लड्डू बनाए, या मैंने रमा के लिए गाना गाया, या मैंने रमा के लिए पाठ पढ़ा। तो जिस शब्द में के लिए जुड़ा हुआ हो, क्योंकि संप्रदान का जो चिन्ह होता है हिंदी में हमें के लिए दिखाई देता है, यानी जिस शब्द के साथ में हिंदी में के लिए जुड़ा हुआ हो तो वो हो जाएगा हमारा संप्रदान। संप्रदाने चतुर्थी, संप्रदान में चतुर्थी विभक्ति लगाई जाती है। ठीक है, तो ये तो हो गया हिंदी से संस्कृत बनाने का। लिखा हुआ हो रमा के लिए तो आप कहेंगे रमा यही, लड़की के लिए तो बालिका यही, लता के लिए लता यही। अब लेकिन दो लड़कियां हो तो रमाभ्याम, यानी दो लड़कियों के लिए, दो रमा के लिए, दो सीता के लिए। ठीक है, बालिकाभ्याम, विद्याभ्याम, शिक्षाभ्याम, शिक्षा के लिए विद्यालय गया, विद्या के लिए विद्यालय गया। ठीक है ना, तो के लिए आ गया। दो का अर्थ आ रहा है तो भ्याम लगा देंगे, और बहुवचन का अर्थ है तो भ्य लगा देंगे, अर्थ के लिए निकलेगा। ठीक है, और अगर संस्कृत में लिखा हुआ हो तो हमें पढ़ेंगे कि रमा यही लिखा हुआ है, रमाभ्याम लिखा है, रमाभ्यः लिखा हुआ है, तो इसमें के लिए का अर्थ निकलेगा। क्यों? लेकिन एक बात जरूर ध्यान रखनी पड़ती है, क्योंकि भ्याम जो होता है वो तीनों विभक्तियों में आता है, तृतीया में भी आता है, चतुर्थी में भी आता है, पंचमी में भी आता है। तो इसमें हमें ये तो पता चल जाता है कि ये जो भी है, चाहे नाम हो या वस्तु है या जो भी हो, वो है, है तो दो संख्या में दो है उसमें, लेकिन चिन्ह कौन सा भी हो सकता है, कहेंगे की द्वारा और से भी हो सकता है, के लिए भी हो सकता है, और से अलग होने वाला भी हो सकता है।
अलग होने वाला से का अर्थ भी हो सकता है। ठीक है, तो ये चीजें हमने आपको थोड़ी बता दी क्योंकि दोनों में भ्याम भ्याम लगा हुआ है। ऐसे ही चतुर्थी पंचमी का भ्यह जो होता है वो किस कौन सा होता है, के लिए का अर्थ जोड़ देता है उसमें, और यहाँ पर जो भ्य है वो से है, वो अलग होने वाला होता है। ठीक है, से क्या होता है, अलग होने वाला होता है। तो ऐसे भ्यह भ्यह देखें तो हम उसमें देखेंगे कि ये जो शब्द लिखा हुआ है जिसके पीछे भ्यह लगा हुआ है वो बहुवचन में तो है, यानी संख्या में दो से अधिक है, तीन हो सकता है, चार हो सकता है या कितना भी हो सकता है, फिर कोई गिनती की लिमिट नहीं है। तो उसमें कौन सा अर्थ हो सकता है, चाहे या तो उसमें के लिए का अर्थ जुड़ रहा होगा या फिर से अर्थ निकल रहा होगा, क्योंकि पंचमी जो विभक्ति हमारी होती है वो किसमें लगाई जाती है, संप्रदान कारक में। अब जैसे एक साधारण दे दिए जाते हैं आपको उदाहरण कि वृक्ष से फल गिरता है, ऐसा आपको उदाहरण बता दिया जाता है, वृक्ष से फल गिरता है, घोड़े से आदमी गिरता है, तो हिमालय से गंगा निकलती है, बिल से सर्प निकलता है। तो निकलना, अलग होना, ये सभी भाव जिस स्थान से अलग होया जा रहा हो, जिस स्थान से निकला जा रहा हो, जिस स्थान से उत्पत्ति हो रही हो, वो स्थान अपादान कारक बनता है। तो लेकिन क्या कोई स्त्रीवाची शब्द क्या कोई संप्रदान बन सकता है? बिल्कुल हो सकता है। मैं रमा से अलग हो गई, बन गई कि नहीं? रमा में से लग गया, कौन सा अलग होने वाला? तो हम उसको कैसे लिखेंगे? हम कहेंगे रमायाह। क्या लिखेंगे हम फिर? रमायाह। मैं दोनों लड़कियों से अलग हो गई तो बालिकाभ्याम अगर लिखा हुआ है तो कहेंगे दो लड़कियों से, दो लड़कियां भी संप्रदान कारक बन गई कि नहीं? सब लड़कियों से दूर चले गए हम, तो ये क्या हो गया? रमाभ्यः, बालिकाभ्यः, ठीक है, से आ जाएगा। अब आते हैं षष्ठी विभक्ति पे। षष्ठी विभक्ति कारक नहीं होती है, यहाँ पे कोई क्रिया नहीं होगी, लेकिन एक का दूसरे से संबंध हो सकता है। कहें लता का घर, लड़की का घर, लड़की का विद्यालय, रमा का घर, रमा का विद्यालय, रमा का नगर, रमा का गांव, तो रमा का किसी से भी संबंध हो सकता है। तो रमा के साथ में काकी के लगा हुआ है तो उसको दर्शाने के लिए हिंदी में किसी भी शब्द के साथ में काकी के का अर्थ लगा हुआ है तो उसके लिए षष्ठी विभक्ति का हम प्रयोग करते हैं। और जैसे ही षष्ठी विभक्ति का करते हैं तो फिर अलग-अलग हमारे स्वरों के अलग-अलग प्रकार के रूप बनते हैं। तो यहाँ हो जाएगा रमायाह, ठीक है, यानी रमा का, दो रमाओं का तो रमयोह और रमाणाम यानी रमाओं का, बहुत सारी रमाओं का। अब यहाँ बालिका भी हो सकती है, बालिकायाह यानी बालिका का, बालिकयोह बाली दो लड़कियों का, और बालिका नाम यानी लड़कियों का, ठीक है। तो अब जैसे कहें लड़कियों, लड़की का विद्यालय तो बालिकायाह विद्यालय, ठीक है, विद्यालय हो गया। अब कहेंगे कि, कि कौन सी दो लड़कियों का विद्यालय तो बालिकयोः विद्यालय। यहाँ कहें लड़कियों का विद्यालय तो कहेंगे बालिका नाम विद्यालय, ठीक है। चलिए सप्तमी आ गई रमायाम, तो कहेंगे क्या कोई संज्ञा अधिकरण कारक बन सकती है, क्योंकि सप्तमी विभक्ति कहाँ लगाई जाती है? अधिकरणे सप्तमी। सम, हम संप्रदाने अपादाने, संप्रदाने चतुर्थी, अपादाने पंचमी, संबंधे षष्ठी और अधिकरणे सप्तमी, यानी अधिकरण में, अधिकरण कारक में सप्तमी विभक्ति लगाई जाती है। चाहे तो अगर आपने नहीं लिखा हो तो लिख दीजिए संप्रदाने चतुर्थी, अपादाने पंचमी, संबंधे षष्ठी और अधिकरणे सप्तमी। अधिकरण में सप्तमी होती है। अधिकरण का चिन्ह होता है मैं और पर। हम पढ़ते हैं ना, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, ये क्यों पढ़े रटवाए थे? ये इसलिए रटवाए थे जिससे आप पहचान कर पाए कि ये जो शब्द लिखा है वो कौन सा कारक बन रहा है, और कारक बन रहा है तो उसमें बताएं हम कि कौन क्या उसमें विभक्ति लगा करके उसको हम संस्कृत में बनाएंगे। ठीक है, इसलिए कारक सिखाए थे आपको। तो अभी इस तरह से हमें याद रखना है उन चीज़ों को। तो कहेंगे कोई लड़की या कोई बालिका या कोई स्त्रीलिंगवाची शब्द भी क्या अधिकरण कारक हो सकता है? जैसे हमने कहा मेज पर बैठे, हम गांव में रहते हैं, हम शहर में रहते हैं, तो ये स्थान हो गया। कोई क्या लड़की या के किसी का नाम क्या स्थान हो सकता है? हाँ हो सकता है। हम कहें कि लड़की पर श्वेत वस्त्र बहुत अच्छे लगते हैं, लड़की पर पीले वस्त्र बहुत अच्छे लगते हैं। अब हम कहें लड़की पर रमा पर लाल वस्त्र बहुत अच्छे लगते हैं। अब अगर कहें तो लड़की वस्त्र का स्थान हो गई कि नहीं, अधिकरण कारक हो गई क्यों? क्योंकि हमने कहा लड़की पर, लड़की में बहुत गुण है, तो लड़की में, बालिका में, रमा में बहुत सारे गुण हैं, तो ये क्या हो गया, अधिकरण कारक बन गया क्या नहीं? तो उसको हम कैसे बनाएंगे? हम कहेंगे बालिकायाम, रमायाम, छात्रायाम, छात्रा में बहुत अधिक गुण है, तो वो मैं अर्थ जुड़ गया। मैं का अर्थ जुड़ने के लिए सप्तमी विभक्ति लगा देंगे तो हो जाएगा रमायाम, बालिकायाम। ठीक है, हमारी कोई भी कुछ भी कोई भी स्त्रीलिंगवाची शब्द हो सकता है जिसमें मैं पर जुड़ा हुआ हो, उसके लिए हम क्या कहेंगे, उसके लिए सप्तमी विभक्ति लगा देंगे। अब वही में कोई भी वस्तु है, दो है, उसमें मैं पर लगा हुआ है, तो रमयो, बालिकयो, इस प्रकार से रूप बना देंगे। और अगर लड़कियां बहुत सारी हैं, लड़कियों में बहुत सारे गुण हैं, लड़कियों पर लाल वस्त्र बहुत अच्छे लगते हैं, लड़कियों पर काले वस्त्र बहुत अच्छे लगते हैं, तो रमासु, बालिकासु, इस प्रकार से मैं पर का अर्थ जुड़ जाएगा। तो भाई shabd roop याद करना तो बड़ी आसान है, कोई दिक्कत नहीं है, दो बार आप लिख लेंगे। और देखिए जिस प्रकार से हम करते थे हम वैसे ही आपको बताएंगे कि सबसे पहले एक अपनी किताब बनाइए, कॉपी बनाइए, जहाँ शब्द रूपों को लिखिए। ठीक है, जैसे एक पेज लिया, उस पर आपने अकारांत शब्द लिखे, अकारांत लिखे तो उसको अकारांत का राम का अगर याद किया है तो राम जैसे दो तीन और बनाने का प्रयास कीजिए, अपनी तरफ से प्रैक्टिस कीजिए। एक बार आपने उसको क्या किया, रिपीट किया तो वो याद हो जाएंगे। इसके बाद क्या कीजिए, दूसरे पेज पर आकारांत के लिखिए। आकारांत जैसे और दो चार बनाने का प्रयास कीजिए कि आकारांत के जो shabd roop है, मानी बड़े आ की मात्रा से अंत होने वाले शब्द हैं, वो हम कैसे बनाएं। तो उनको रमा की तरह बना के देखिए, लता की तरह बना के देखिए, बालिका की तरह बना के देखिए, ठीक है ना। लेकिन र वाले शब्द रूपों में ये जरूर याद रखना कि जहाँ पे नाम नाम होगा वहाँ नाम हो जाएगा। जैसे लता, लता में रा नहीं है तो हो गया लता नाम, बालिका होगा बालिका नाम, लेकिन वहीं रमा हो गई रमा नाम, क्योंकि रमा में र लगा हुआ था। र के होने पर, र के आगमन पर जो न होता है प्रत्यय वाला, वो ना में बदल जाता है। णत्व विधान हमने आपको पढ़ाया है, ठीक है। तो इस तरह से लीजिए, ये हो जाते हैं आपके आकारांत वाले shabd roop पूरे। समझ में आए बताइएगा ज़रूर। थोड़ा बस ये चीज़ की कमी करते हैं आप लोग के समझने के बाद में, अगर समझ में आ जाता है तो एक बार बता दिया कीजिए कि हाँ मैम हमें समझ में आ गया, कमेंट में लिखेंगे, हमें अच्छा लगेगा, मोटिवेट होते हैं कि चलिए ठीक है, हमने मेहनत करके आपको बताने का प्रयास किया तो आपको समझ में आया, ठीक है ना। लाइक करते कर देते हैं तो अच्छा लगता है, एक मोटिवेशन। बाकी ऐसा कुछ नहीं है कि लाइक करने से कुछ बेनिफिट हो रहा हो, लेकिन एक मोटिवेशन होता है कि चलिए इतने बच्चों को समझ में आया, अच्छा लगा, ठीक है। चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में। ये सारे वीडियो आपको हमारी magnet brains वेबसाइट, एप्लीकेशन और यूट्यूब सब जगह मिल जाएंगे, वो भी बिल्कुल फ्री में। वेबसाइट पे जाना है या एप्लीकेशन पे जाना है, लिखिए magnet brains dot com, enter करेंगे, वेबसाइट आ गई, ठीक है। ऐसे ही एप्लीकेशन प्ले स्टोर से भी मिल जाएगी Magnet Brains का। अब यहाँ पे देखिए कोर्सेज में इंग्लिश, हिंदी मीडियम सारी चीज़ें दी हुई हैं। कॉम्पिटिटिव एग्जाम का अलग बना हुआ है। इंग्लिश मीडियम में गए, class 11th को सर्च किया, class 11th के सारे सब्जेक्ट्स आ गए। संस्कृत की भास्वती हो चुकी है, sanskrit vyakaran चल रही है, क्लिक करेंगे आपके सामने व्याकरण का पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ओवरव्यू हो गया, संधि के सारे वीडियो, संधि को आप खोलेंगे तो यहाँ पे आपको बीसों लेक्चर मिल जाएंगे। ऐसे ही shabd roop, प्रत्यय, सारी चीज़ें आपको मिलती जाएंगी। अब उनको क्लिक कीजिए, आपके सामने वीडियो ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो एक तो ये पता चला चल जाएगा बच्चों को कि आप लोगों के लिए कितने टॉपिक हम हर एक प्रकरण को उठाकर करवा रहे हैं, जैसे संधि के कितने करवाए हैं, कि कौन कौन सी संधियां करवाई हैं, सारी इंपॉर्टेंट करवाई हैं, सबके प्रयोग आपकी पुस्तक में, आपके जो सिलेबस है उसमें आए हुए हैं, इसीलिए हमने उनको आपको करवाया है, ठीक है। मिलेंगे अगले वीडियो में। अब इकारांत के अपने पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग शब्द रूपों को भी सीखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।